A very warm welcome dear friends. Welcome back to Economics Preparation YouTube channel. Schemes of Government of India के Part 1 वीडियो के बाद Part 2 वीडियो लेकर मैं आ गया हूँ. और आप यकीन मानिए कि इस पार्ट में पिछले से भी जादा important schemes मैंने cover की हैं. और आखरी तक देखने के बाद ही आप इस बात को यकीन करेंगे. तो बिना इधर उधर की बात की वे डिरेक्ट पढ़ते हैं, देखते हैं कौन-कौन से schemes मैंने cover की हैं. इस schemes को याद करने का तरीका पिछली वीडियो में मैंने बताया था कौन सी पढ़नी है, कौन सी नहीं पढ़नी है, वही poverty-related, unemployment-related, ruler-infrastructure education, यही सब schemes exam में cover की जाती हैं, तो हम भी वही schemes पढ़ेंगे जो exam में आती हैं. और generally उनका launch year, date वगएरा और किस मंत्राले द्वारा वो चल रही संचालित है, यह question भी आपका आता है. तो यह बात ध्यान में रखेंगे कोई भी schemes पढ़ते समय हैं. प्रदान मंत्री जंधन योजना, तो यह 28 अगस 2014 को launch की गए थी, 15 अगस जब प्रदान मंत्री जी पहली बार Red Fort से घोशना कर दी थी, उन्होंने इस योजना की, तो इस तरह से आप याद कर सकते हैं, कि एकदम उनकी जो पहली schemes में से है, यह तपकी है, और उसके बाद 28 अ beneficiaries हैं, जिस दिन यह scheme launch की गए थी, उसी दिन इसने world record बना लिया था, इतने ज्यादा अकाउंट एक दिन में open किये गए थे, करोडों में अकाउंट ओपन किये गए थे, अभी तक इसमें 46.25 करोड beneficiaries हैं, और 1,73,000 करोड का balance है, रुपए हैं इन accounts में, यह सब exam point of view से से ही उठाया है, आप भी देख सकते हैं further information के लिए, इस schemes की कुछ key features देख लेते हैं, तो इस account के तहट जो account खोला जाता है, जन्दन account, उसका zero balance account होता है, कोई अनिवारिता नहीं होती कि उसमें 1200,000 account आपको रखना ही रखना है, universal access है, life insurance जिसमें 30,000 रुपए का मिल जाता है accidental insurance एक लग का कबर हो जाता है, pension transfers जो होते हैं लोगों के, जैसे कि उधारन के तोर पर अटल pension योजना है यहाप लिखा हुआ है, वो सब इस account के तहत हो जाएगा, ठीक, तो अब यहाँ से एक और जैसे आगया कि पेंशन ट्रांसफर में अटल pension योजना है, तो आपको पता ह होना चाहिए, अटल pension योजना कौन सी है, और कब लांच की गई थी, इस तरह से आप याद करेंगे, तो आप ज्यादा चीज़े याद कर सकते हैं, इस scheme का मेंन मोटिव था, financial inclusion, यानि कि वित्तिये समावेशन के परपस से यह scheme लांच की गई थी, ताकि जो आम नागरिक हैं यह scheme लांच की गई थी, इसके बाद किसान विकास पात्रा है, 2014, फिन मिन यानि की फाइनाइन्स मिनिस्ट्री द्वारा ही है, और रास्ट्री गोकुल मिशान है, 2014, तो गोकुल मिशान है, तो मिनिस्ट्री ऑफ अगरिकल्चर और फार्मर्स वेलफेर से रिलेटेड है, प् दानमंत्री मुद्रा योजना, आठ अप्रेल 2015 को यह scheme लांच की गई थी, यह करेंट गवर्मेंट की बहुत ही ज्यादा सक्सेस्फूल स्कीम भी है, और बहुत ही ज्यादा पॉप्लर स्कीम भी है, मुद्रा योजना, आठ अप्रेल 2015, फाइनाइन्स मिनिस्ट्री फिन मिन उनको 10 लाख रुपए तक का लोन इस मुद्रा योजना के तहट प्रुवाइड कराया जाता है, इसका फर्दर रीडिंग के लिए आप प्रदानमंत्री मुद्रा योजना.org.in पर जाके पढ़ सकते हैं, और इस scheme का, इसमें अगली साथ देख लेते हैं, कैटेगरी है, शि प्रदानमंत्री जीवन जोती वीमा योजना, प्रदानमंत्री सुरक्षा वीमा योजना और अटल पेंशन योजना है, यह तीनों स्कीन मिनिस्ट्री फाइन्स वारा रन की जा रहे हैं, और तीनों एक ही दिन में लॉंच की गए थी, 9 माई 2015, तो यह तीनों आप देख लि वा अटल पेंशन योजना है, 18-40 साल के उम्र के लोगों के लिए है, इसमें आप कुछ minimum amount contribute करते रहते हैं, और after retirement यानि 60 साल के बाद आपको कुछ पेंशन बन जाती है, जैसा आपका contribution होता है, उसकी according और फिर आपको पेंशन मिलती रहती है, पिम सुरक्षा वीमा योजना में यह accidental संबंदित है, 18-70 साल के लोग इसको कर सकते हैं, और जीवन जोती वीमा जोना life insurance संबंदित है, इन तीनों स्कीम की launch date आप देख लीजे, 9 मही 2015 है, इसके बाद प्रधान मंतरी क्रिशी सिचाई योजना है, एक जुलाई 2015 को launch किया गया था, मिनिस्ट्र आप अगरी जाएंगे, वहाँ पर exam hall में आप देखेंगे कि फसल वीमा योजना 2015 की है, क्रिशी सिचाई योजना 2015 या 16 की है, तो इसको में जैसे मैंने आप सब लोग अपनी कुछ ना कुछ तरीका होता याद करनेंगा, मैंने इसको कैसे याद किया था, प्रधान मंतरी क्रिशी सिचा कार ने लाई थी सिचाई योजना की और उसके एक साल बात फसल वीमा योजना, नेक्स स्लाइट देखते हैं, डिजिटल इंडिया मिशन, एक जुलाई 2015, माइटी, M.E.I.T.Y. यानि Ministry of Electronics and Information Technology द्वारा रन की जाती है, ये डिजिटल इंडिया मिशन की स्कीम, स्कील इंडि प्रधान मंत्री उज्वला योजना, बहुत ही ज्यादा ये भी पॉपिलर स्कीम है भारत सरकार की, और इसमें 1 मई 2016 को बलिया डिस्टिक में इसका उधगाटन किया था, प्रधान मंत्री स्वें किया था इस स्कीम का उधगाटन, प्रधान मंत्री उज्वला योजना, इस इंधन का प्रयोग करते हैं इसकी वजए से बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लम होती है पॉल्यूशन भी होता और उनका हेल्थ भी महिलाओं का हेल्थ भी बहुत ही बुरी तरह से प्रभावित होता है तो इस स्कीम ने अभी तक जो इसकी अचीवमेंट है साथ करोर से ज्यादा सकीम है पहल योजणा क्या है 2015 में जानी कि 2016 में जानी इसमें क्या है इसमें सिरपे सबलोगों को दी जाती थी युद्ध को बैकम में डाला चाने लगा और जब उज्षीवला पढ़एंगे तो पै웠 पढ़एंग्ध और पढ़एंग लोग तो DBT क्या है पहल का ही पुराना नाम है DBT Direct Benefit Transfer for LPG Consumers पूरा नाम इसका यह है जनरली इसको DBT बोलते हैं और यह स्कीम को एक जनवरी 2013 में लाई गई थी और UPA गवर्मेंट दारा यह स्कीम लाई गई थी और यह Works on Giro system Giro system RBI का system है जिसमें एक बैंक जो है दूसरे बैंक को पेम प्रेज़र अमांट होता था वह डिर्यक चला जाता था इससे जो लीकेज होती थी जो सरकार का पैसा ब्लैक में जाता था वह सब चीजों को कम किया गया पहली स्कीम पहली स्कीम फॉर्मली नोन आज डिबीटी स्कीम उसी का फिर एक मोडिफाइड वर्जन आ गया मोडिफ स्कीम वस लॉंच्ट इन ऐसे डेट के साथ कन्फूज किया था उन्होंने आठ जून 2015 आठ अप्रेल 2015 12 जून 2016 और 12 अप्रेल 2016 कमेंट करकर आप लोग ज़रूर बताईएगा अगर इसका आंसर आप जानते हैं और नहीं जानते हैं तो पीछे से फिर से देखके बताईएग अगर आपको पीडियाफ पर में पढ़ना हो फिर से रिवाइस करना हो या इसका नोट्स बनाना हो तो आप वहां से इसको देख सकते हैं थैंक यू बेरी मच